हेलो दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉलिगराज स्टूडियोज के एक और नए वीडियो में मेरा नाम है शरीफ दोस्तो हम बात करेंगे आज राधिका आप्टे के एक शौकिंग निउस के बारे में राधिका के माने बताया कि लीग हुई उनकी निउट क्लिप्स जैसा कि सब लोग जानते हैं कि राधिका आपके को फिल्म इंडस्ट्री के सबसे टैलेंटेट एक्टरिस में से एक माना जाता है ओडियन्स स्क्रीन पर उनकी एक्टिंग स्किल कहीं बार देख चुके हैं ऐसा भी वाना जाता है कि राधिका एक ऐसी कलाकार है जो हर तरह से हर किरदार आसानी से निभा सकती हैं वो समाज के अलग-अलग मुद्दप पर अपनी राय देने से भी पीछे नहीं हरती हैं साल 2015 में अनुरा कैशब की एक शौट फिल्म की एक क्लिप काफी वाइरल हुई थी जिसमें राधिका आप्टे निउड सीन्स में दिखाई थी ये वीडियो क्लिप सोशल मीडिया और वाइरल हुई थी इसी तरह साल 2016 में राधिका की फिल्म पास्ट काव एक सेक्स सीन्स भी काफी वाइरल हुआ था जिसमें उनके साथ अदिल हुसेन थे हाला की राधिका ने इन वाइरल क्लिपस को कोई खास तवजूर नहीं दी और कहां कि इस से उन पर या उनकी फिल्मों पर कोई फर्ट नहीं परता हाली में राधिका ने ये भी कहां कि ऐसी लिक्ट क्लिपस पर वो ज़्यादा टैंशन नहीं लेती बलकि इन सीन्स ने उन्हें और बہتर एक्ट्रेस थाबित करने का मौगा दिया है राधिका ने अपनी लिक्ट नीउट क्लिप के बारे में एक टॉक शो में बताया था कि अपने इस वाइरल क्लिप के बारे में सबसे पहले उन्होंने अपनी मां से सुना था दूसरी बार उन्होंने अपनी leaked nude clip के बारे में अपने driver के मूँ से सुना था उन्होंने कहा इसमें छुपाने जैसा कुछ भी नहीं है राधिका ने कहा मैं कुछ भी कर सकती हूँ और लोग उस पर कुछ भी नहीं कह सकते राधिका अब अपनी अगली फिल्म अंदाधुन में आईश्वान खुराना और तब्बू के साथ नजर आएंगी आज के वीडियो में बस इतना ही उम्मिद करता हूँ आप कोई वीडियो पसंद आई होगी लाइक शेयर और कॉमेंट करना ना भूले और अग्ड़ सब्सक्राब चनल